मेरी मॉम एक नर्स हैं। वो पिछले 20 साल से उसी हॉस्पिटल में काम कर रही हैं। मैं अक्सर अपनी मॉम को हॉस्पिटल से पिक करने जाता हूँ। जब कभी मैं अवेलेबल नहीं होता तो भाई उन्हें ले आता है। ये बात पिछले बुधवार की रात की है। मैंने अपने ऑफिस की शिफ्ट ख़त्म की और मॉम ने मुझे कहा कि मैं उन्हें पिक करने आ जाऊं। मॉम की शिफ्ट साढ़े ग्यारह बजे ख़त्म होती है। मैं ऑफिस से दस बजे निकल गया और सवा दस तक हॉस्पिटल पहुंच गया। मैंने हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में कार खड़ी की। मैं अपने अनुभव से जानता हूं कि मॉम टाइम पे नहीं आएंगी। अक्सर उन्हें रिपोर्ट बनानी होती है या पेशेंट्स को देखना होता है वगैरह वगैरह। मैंने एक झपकी लेने का फ़ैसला किया। मैंने मॉम को टेक्स्ट कर दिया कि मैं बाहर पार्किंग में हूँ। कार पार्किंग एरिया हॉस्पिटल की एंट्रेंस के बाहर है, जहाँ कुछ पेड़ हैं। मैंने एक छोटी झपकी ली। लगभग तीस मिनट बाद मेरी आंख खुल गई। मैंने देखा मॉम अभी तक नहीं आई हैं। मेरी कार के शीशे पे कोहरा जमा था क्योंकि वो सर्दी की रात थी। मैंने कार का डिफॉग ऑन कर दिया और जैसे जैसे कोहरा शीशे से हटने लगा, मैंने देखा कि एक औरत जो हॉस्पिटल के मरीजों के कपड़े में थी, वो मेरी कार के आगे कुछ दूरी पे खड़ी थी। मैंने आसपास देखा, वहाँ हॉस्पिटल के कुछ लोग और थे, डॉक्टर, नर्स वगैरह, पर ऐसा लग रहा था कोई उस औरत को नोटिस नहीं कर रहा। मेरी कार के शीशे अब पूरी तरह डिफॉग्ड हो गए थे और मैं ये साफ तौर पे देख रहा था कि वो औरत मुझे घूर रही थी। मैंने उसे इग्नोर करने की कोशिश की, पर मुझे अजीब सा महसूस हो रहा था। मैंने दो मिनट बाद फिर उसे देखा तो वो मेरी कार के और करीब आ चुकी थी। मैं अब उसका चेहरा देख पा रहा था। वो बूढ़ी लगभग सत्तर साल की होगी। उसके लंबे सफ़ेद बाल थे और चेहरे पे कई झुर्रियां थीं। उसकी आंखें सिर्फ मुझे घूरी जा रही थीं और उसके चेहरे पे कोई भी इमोशंस नहीं थे।
मुझे थोड़ी घबराहट होने लगी तो मैंने फ़ोन उठा के मॉम को टेक्स्ट किया, ये जानने के लिए कि वो कहाँ है। मैं सच कह रहा हूँ, मैंने सिर्फ 20 सेकंड फ़ोन की ओर देखा होगा और जब मैंने सर उठाया तो वो औरत पैसेंजर वाली सीट के पास कार के बाहर खड़ी थी। मैंने सोचा शायद ये मुझे कोई और समझ रही होगी, तो पक्का करने के लिए मैंने कार का दरवाज़ा खोला और धीरे से बाहर निकला। हेलो मैम, आप ठीक हो? मैंने पूछा। वो मुझे घूरे जा रही थी। आपको कुछ चाहिए? मैंने पूछा। उसने मुझे घूरते हुए धीरे से अपना सर बाईं ओर झुकाया। क्या आप खो गए हो? क्या मैं आपको सिक्योरिटी गार्ड के पास ले चलूं? मैंने बोला। उसने कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ मुझे घूरे जा रही थी। मैं वहां जमा सा खड़ा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। लगभग एक मिनट तक मुझे घूरते हुए वो मुस्कुराई। जब वो मुस्कुराई तो मुझे उसके पीले और भूरे दांत दिखाई दे रहे थे। उसकी मुस्कुराहट बड़ी डरावनी लग रही थी। फिर वो अपनी जीभ को अपने दांतों पे फेरने लगी। मेरे दिमाग में आया ये कोई सनकी पागल औरत लग रही है। फिर उसने जो बात बोली उससे मैं अंदर से कांप गया।
Tum Mujhe Dekh Sakte हो, यानी तुम मरे मुर्दों को देख सकते हो।
क्या पागल औरत है, मैंने तेजी से बोला।
<laughs> हाँ, Tum Mujhe Dekh Sakte हो, यानी तुम मरे मुर्दों को देख सकते हो।
बोलते हुए वो अपना सर धीरे से आगे पीछे हिलाने लगी। मैंने अपना फ़ोन निकाला और उसे धमकी दी, मैं पुलिस को कॉल कर दूंगा, क्योंकि सच कहूं तो उसकी उस मुस्कुराहट और हाव भाव से मैं बहुत डर गया था। मैंने फ़ोन की ओर देखा तो उसमें मॉम का मैसेज था कि वो 20 मिनट लेट हो जाएंगी। मैंने फ़ौरन उन्हें कॉल किया पर उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। उस औरत ने तब तक मुस्कुराना बंद कर दिया था। उसके चेहरे से ऐसा लग रहा था जैसे वो कुछ करने वाली है, लेकिन धीरे धीरे वो मुड़ के दूर जाने लगी। वो अभी भी अपना सर हिला रही थी। मैं कार में बैठ गया और मॉम को फिर टेक्स्ट किया कि मैं बाहर हूँ, आप जल्दी आ जाओ। मैंने बाहर देखा तो वो औरत थोड़ी और दूर जा चुकी थी।
मैंने माइंड डाइवर्ट करने के लिए कार का म्यूज़िक चला दिया। थोड़ी देर में मॉम आ गई। जैसे वो कार में बैठी, उन्होंने देखा मैं काफ़ी घबराया हुआ था। उन्होंने पूछा कि क्या हुआ और मैंने उन्हें सारी बात बता दी। मॉम ने बताया ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि रिसेप्शन से किसी ने किसी को बाहर जाते नहीं देखा। मैंने उन्हें बताया कि उस औरत को मैंने वहाँ देखा था और जो उसने बात मुझसे बोली वो भी मैंने मॉम को बता दी। मॉम थोड़ी घबरा गई और पर्स से हनुमान चालीसा निकाल के पढ़ने लगी। अगले दिन मैं मॉम को लेने नहीं जा सका तो मेरा भाई उन्हें लेने चला गया। जब वो वापस आया तो मैंने भाई से पूछा, क्या तुमने उस औरत को देखा? उसने अजीब सा चेहरा बनाते हुए बोला, नहीं, कौन सी औरत?